जहां सारे सिच्छ संसान बंध हैं और विद्यार्थी दुविदा में हैं आके हमारी पढ़ाई कैसे हो भी वही मेजर कलसी क्लासिस लडाई में आपके साथ हैं आप गर बैठे भी डिफेंशेट के सभी आने वाले एक्जाम की तैयरी कर सकते हैं इसके लिए आपको Google Play Store से MKC Learning App को डाउनलोड करना होगा और घर बैठे आप पाएंगे डेली लाइप ग्लासेस, रिकॉड़ेट वीडियो लेक्च्चर्स, चैप्टर वाइफ नोट्स, कुश्चन बैंक विद दे सलुशन, कम्प्लीट ओनलाइन टेस्ट, साथी साथी असाइनमेंट और प्रपर डाउट कांकर्ट इस चनोती को और समय बदलना है, और हम आपके साथ हैं, तुरन डाउनलोड करें, MKC Learning App, कहते न, ऑनलाइन पढ़ेगा, तभी फोजी बनेगा इंडिया प्रेवियस एयर में कुश्चन्स पूछे गए हैं, तो उन कुश्चन्स को भी लेक्चर के अंत में हम सॉल्व करेंगे, जो आज के ही कॉंसेट पर बेस्ट होंगे, तो चलिए, बिना समय को बेस्ट करते हुए, शुरू करते हैं अगर आप देखे, पहला जो कॉंसेट है, वो मेनी आ और मेनी एंस रिलेटेड है, तो अक्सर आप जब देखते हूँ मेनी, तो मेनी सब्द देखते ही आपके दिवाग में ख्याल आता है कि एक से ज़ादा की बात हो रही है, लेकिन जैसे ही आप आर्टिकल ए या फिर आर तो इसके साथ वर्ब कैसी होनी चाहिए, तो यह सबसे बड़ी बात बन जाती है और अक्सर कहिन कहीं इससे रिलेटेड, कन्शूजन भी हमारे दिमाग में आ जाती है, तो अगर आप बात करें मेनी आ या मेनी एं की, तो जी हाँ, इसका मतलब भी होता है कई, एक से का ही भाव प्रकट करता है, लेकिन यहाँ पे इंडेफिनिट आर्टिकल यूज कर दिया है, तो इंडेफिनिट आर्टिकल यूज करने के नाते, इसके साथ जो भी नाउन आएगा, वो हमेशा सिंगुलर में होना चाहिए, और हमेशा याद रखिएगा, नाउन हमेशा काउन टेबल होगी, ऐसे नाउन जिसको हम काउन्ट कर सकें, यहनी इनके साथ काउन्टेबल नाउन आएगा, और सिंगुलर काउन टेबल नाउन होना चाहिए, अब अगर नाउन सिंगुलर में होना चाहिए, तो एक से ज्यादा का तुब हाव परकठ करेगा, लेकिन के माद्धियम से मैंने कहा मैंनी अ स्टुडेंट है सपोर्टेड इस बिल ठीक यह आप देख सकते हैं तो यहां पर हमने मैंनी लगाया मैंनी के बाद हमने आर्टिकल ए यूज किया फिर उसके बाद इस्टुडेंट लगा दिया अब आपको पता है आर्टिकल ए और एन तो अगर वावल से अगर माल लिजे इसके बाद प्रयोग होने वाला कोई शब्द है उसका उचारण करते हो तो वावल से होता है तो हम आर्टिकल एन का यूज करेंगे और अगर कॉंसोनेंट से होता है तो ए से ए के यनि आर्टिकल का यूज किया जाएगा इस्टुडेंट है मतलब यहां पर कॉंसोनेंट की बात हो रही है तो कॉंसोनेंट की कंडिशन में हम यूज करेंगे जैसे मैंने कहा यहां पर मैंने के बाद आर्टिकल एन आया है क्यों क्योंकि इसके बाद इंगपॉर्ट आया है और इंगपॉर्ट को जब आप प्रनुशियेशन करते हो चारण करते हो तो इसका प्रनुशियेशन करने पर वावल का ध्वनी निकलती है वावल का की तरह श्वर निकलता है सब यहां पर आप देख सकते हैं कि many an import has been stolen तो many an import has been stolen है तो इसके बाद यहां आप देख सकते हैं article n आया है उसका reason है कि import है तो इसका wobble से उच्चारण हो रहा है इसलिए article n आया है तो noun भी singular में और इसके साथ word भी singular में प्रयोग की जा रही है तो I think यह concept आपको समझ में आया होगा चले next concept की बात करते हैं next concept है वो somebody, everybody, nobody, anybody, everyone, someone, no one, anyone से related है तो पहले इनके बारे में कुछ जान लेते हैं यह जो माने जाते हैं वो indefinite pronoun के part माने जाते हैं मतलब आप जनते हो something, nothing, anything यह सब भी होते हैं तो somebody, nobody, anybody, someone, no one यह indefinite pronoun माने जाते हैं अब इन्हें indefinite क्यों बोलते हैं? indefinite का मतलब है अनिश्चित का मतलब यानिश्चित ब्यक्ति या वस्तू को जो भी प्रदरसित करते हैं pronoun उनको हम indefinite pronoun मानते हैं अगर मैंने कहा nobody, इससे कोई definite person के बारे में पता नहीं चल रहा है मैंने कहा anybody, मतलब कोई भी ब्यक्ति की बात हो रही है तो मतलब इनसे किसी निश्चित ब्यक्ति या वस्तू के बारे में पता नहीं चलता है तो इन ही को हम indefinite pronoun के नाम से जानते हैं अब इनके बारे में हम कुछ और चीजे भी जानेंगे तो सबसे पहले अगर हम ये बात करें कि इनके साथ verb कैसे आती है तो indefinite pronoun को British English grammar में singular माना जाता है तो जब भी ये किसी भी वाक्य का subject होंगे तो इनके साथ singular verb प्रेयोग होना चाहिए जैसे मैं अगर बोलूँ Somebody has stolen my car फिर मैंने कहा Nobody wants to go there उसी तरीके से Everybody wants to succeed in life ये तीन सिंटेस हमने लिखा है मैंने का Somebody has stolen my car किसी ने मेरी कार चुरा ली है अभी ये somebody है indefinite pronoun है ये वाक्य का subject है तो इसके बाद verb हमेशा singular में आएगी उसी तरीके से आप देख सकते हूं मैंने लिखा है Nobody wants to go there कोई भी वेक्ति वहाँ जाना नहीं चाहता Nobody subject है आप wants लिखा है W-A-N-T-E-S इसको मैं प्रॉपर तरीके से लिख देता हूं ठिक ये Nobody wants to go there आप यहाँ पर wants है आपको पता है कि sentence present indefinite tense में है तो ये V5 हमने use किया है तो wants singular verb है ठिक उसी तरीके से Everybody wants to succeed in life हर वेक्ति जीवन में सफल होना चाहता है यहाँ पर wants singular condition में use की गई है तो ये point clear है कि अगर ये वाक्य के subject हैं तो इनके साथ verb singular में प्रियोग होना चाहिए अच्छा इनसे related कुछ और concept को हम सीख लेते हैं concept ये है कि मान लीजे इनका प्रियोग किसी भी वाक्य के subject के स्थान पे किया गया है ठिक तो अगर मान लीजे इनही से related वाक्य में किसी अन्य प्रणावन की जरुरत पढ़ जाए हाला कि ये मैं कुछ प्रणावन से related concept को आपको बता रहा हूँ चुकि इस से related है तो समझ लेना ज्यादा बेटर माना जाता है ये वाक्य के subject हों और इनही के लिए वाक्य में किसी अन्य प्रणावन की जरुरत पढ़ जाए तो अन्य प्रणावन के रूप में या तो he का use होगा या तो him का use होगा या तो his का use होगा या फिर himself का use किया जाएगा ये बहुत important point है ये subjective case है ये objective case है इसको possessive के साब बोलोगे, चाहे possessive pronoun की बात करें, possessive adjective, इसको हम reflexive pronoun बोलेंगे, जैसे मैं sentence मैंने लिखा, मैंने लिखा, everybody should do his duty, हर बेक्ति को अपना करतब करना चाहिए, यहाँ पर his आया है, और यह his किसके लिए प्रियोग किया गया है, everybody के लिए यूज किया गया है, possessive adjective केस में है, और यह duty अपने आप में एक noun है, students, बात यह है, कि examiner क्या करेगा, his की जगा, their use करेगा, मतलब वो आप शक्ता पड़ेगी, तो वो दे दे देगा, them दे सकता है, their दे सकता है, या फिर their से दे सकता है, या फिर themselves से दे सकता है, यह point आप दिमार्ग में रखना, और आपको पता है, कि यह singular condition माना जाता है, तो जब भी आप use करोगे, तो he, him, his, himself और शक्ता नुसार, इन ही में से किसी का हम प्रियोग करेंगे, जैसे एक example और देखते हैं, मैंने कहा, everybody should protect himself from cold, यह आप देखिए, अब यहाँ पे हमने himself का use किया है, reflexive pronoun है, किस के लिए आए है, everybody के लिए आएगा, ठिक, तो कहने का मतलब है, कि अगर यह आए हैं, तो इन के लिए हम वाकिम अगर pronoun का use करेंगे, तो pronoun के रूप में इन ही में से किसी का प्रियोग होना चाहिए, यह बहुत important point है, अच्छे, एक चीज़ आपको exception बताता हूँ, इन से related, आपने सभी लोग गोने question tag का नाम सुना होगा, ठिक, question tag के बारे में, तो question tag में यही एक exception बनता है, तो आपको पता है कि question tag में helping work की ज़रत होती है, जो वाकिके सम्टिन से सम्बंदित होती है, question tag में हमें एक pronoun की ज़रत होती है, तो मालनी जिस subject की रूप में इन में से किसी का भी प्रियोग किया गया हो, तो यही एक exception बनता है, जहां पर हम question tag के pronoun के रूप में हम दे को लेते हैं, तो आप confuse मत होना, यही एक exception है, जहां पर question tag की अगर condition बनती है, तो question tag की condition में हम he का नहीं use करते हैं, बलकि he के इस्थान पे हम दे का use करते हैं, जैसे एक्जाम्पल के माद्ध हम से जानते हैं जैसे मैंने कहा मैंने कहा everybody can do it can do it ठीक जैसे मैं पता है कि अगर sentence positive है तो question tag negative बनता है और question tag की helping verb जो होती है दिये गया sentence से लिया जाता है तो इसमें आप देख सकते हो model auxiliary can use हुआ है तो इसका मतलब हम use करेंगे can't check can't use करेंगे अब can't ही नहीं लिखेंगे बलकि हम लिखेंगे can't they और फिर हम question mark लगा देंगे everybody can do it sentence positive है हर बेक्ती इसको कर सकता है तो हम negative बनाएंगे can हम ने लिया फिर हम not को short form contracted form को हमने use किया और everybody चुकि वाके का subject है तो इसका अगर हम इसक से related pronoun की बात करें तो मतलब यहां पे हम दे का use करेंगे तो यह exception याद रखना कि हर condition में हम he, his, himself इन सभी का use करेंगे यही एक question tag की condition होती है जहां पे हम दे को prefer करते हैं I think यह point समझ में आ गया होग आए next की बात करते हैं अच्छा जैसे मैंने कहा everything, something, nothing, anything यह भी indefinite pronoun के ही part माने जाते हैं तो अगर मान लीजे indefinite pronoun के part है तो इनके साथ भी जो verb की condition बनेगी वो भी हमेसा singular में होना चाहिए मतलब यह वाके के subject है तो इनके साथ हम singular verb का use करेंगे ठीक है जैसे मैंने कहा everything is possible in this world everything is possible in this world ठीक तो मेरा कहने के बस यही मतलब है कि अगर यह subject है तो इसके साथ भी singular verb का use किया जाएगा एक point इससे related और यह बनता है point यह है कि माल लीजे हम यह pronounce से related condition बता रहे है चुकि आपको indefinite pronoun के conditions तो हमने discuss कर रही दी अब point यह बनता है कि माल लीजे वाके का subject है तो इसके लिए और किसी प्रणौन के जुरत पड़ जाए तो अन्य प्रणौन के रूप में it या फिर हम its या फिर हम itself का use करेंगे तो यह जानते रहिए आप इन में से किसी का भी प्रयोग आवशक्त अनुसार वो sentence के structure के उपर depend करेगा कि हमें क्या use करना है जैसे मैंने कहा everything has its own importance यह आप देख सकते हो मैंने कहा everything has its own importance अब यह its आया है यह किस के लिए आया है everything के लिए यह possessive adjective है actual में तो everything has its own importance आप देख सकते हो यहाँ पर singular verb आया है और यहाँ पर हम यह pronounce related अगर हम बात करें तो it यह its यह itself यह reflexive pronoun है यह possessive adjective है और its objective और objective दोनों में same रहता है तो यहाँ पर हमने possessive adjective के रूप में use किया है तो I think यह भी point आपको समझ में आया होगा question tag की अगर हम बात करते हैं तो question tag की condition में हम it का ही use करेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा exceptions नहीं है तो इसलिए हम अगले question के और move करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पर offline का नहीं चल रहा है तो online ही एक ऐसा medium बनता है जहां पर हम study को अपने continue कर सकते हैं इसलिए उसमें सबसे बहतर platform को चुनना यह सबसे बड़ी चुनावती बनती है तो आपको पता है कि MKC एक ऐसा संस्थान है जहां पर सबसे ज़्यादा देश में सबसे ज़्यादा selection दिये हैं defense की field में तो आप इसको download करें और अपने सपनों को साकार करें study नहीं रुकना चाहिए इसका यही परपज है तो चलिए आगे move करते हैं next question की और यानि next rule की बात करते हैं next जो अगला rule है अपना वो neither nor either or not only but also अक्सार इसी से related भी questions कई बार पूछे गए हैं अभी हम लोग कुछ questions भी solve करेंगे फिलहाल आप ऐसे याद रखना कि जब भी अगर इन तीनों की condition कहीं भी बनती है तो इनके साथ जो भी वर्व आएगी तो वो nor or or but also के बार जो भी नाउन या प्रनाउन होते हैं वो उनके अनुसार प्रयोग होना चाहिए जैसे अगर मैं लिख हूँ मैंने कहा अध्यान दीजेगा अध्यान दीजेगा अध्यान दीजेगा इधर आया है और यहां पे और है तो आपको इसको पहले वाले को नहीं देखना है बलकि और के बाद आप देखिए कैसे नाउन या पिनाउन कैसा सब्जिक्ट है क्या यह सिंगलर में है अगर सिंगलर होगा तो सिंगलर वर्व आप देख सकते हैं यहां पर friends लिखा है इसलिए हमने यहां पर have कर दिया मैंने कहा not only Ramesh but also Shoresh आप देखो यहाप पे नॉट अनली रमेश बट आलसो शुरेश वांस तो जॉइन दिस ओगनाईजेशन ना के बल रमेश बल्के शुरेश भी इस संस्थान को यह इस ओगनाईजेशन को जॉइन करना चाहता है यहाँ पे बट आलसो के बाद सुरेश क्या है सिंगुलर कंडिशन में है तो यहाँ पे भी हमने सिंगुलर वर्ब का यूज कर दिया इदर और का मतलब होता है मतलब दोनों में कोई एक के अर्थ में हम इदर का यूज़ करते हैं तो कहते हैं या तो रभी या तो सुरेश या तो मोहन या तो महेश उसी तरीके से आप नीदर नौर की जब बात करते हो तो आप कहते हो ना ही तुम ना ही तुम्हारा भाई इनके बाद यूज होने वाले noun या प्रणौन के अनुशार होना चेहिए तो ये point I think समझ में आ गया होगा चले अगले question के और move करते हैं यानि अगले rule के और अगला रूल है देर से related तो देखो जब भी अगर हम देर की बात करते हैं तो देर को हम नकली subject बोलते हैं dummy subject आप बोल सकते हो या फिर एक तरीके से बोल सकते हो introductory आप subject के रूप में बोल सकते हो मतलब जब भी आप देर से sentence की सुरवात करते हो या मालीजे आप subject रूप में देर का आपने यूज कर दिया तो देर के साथ जो भी वर्ब आती है जैसे मालीजे इसके साथ जो वर्ब आई है तो इसके साथ जो वर्ब आई है वो इसके साथ प्रयोग होने वाले noun या pronoun के अनुसार होना चहिए यह कब एक हम assertive sentence के structure के हम बात कर रहे हैं अगर माली जी interrogative हुआ तो यही जो verb है इसके पहले चले जाएगी तो conclusion यह निकला कि इसको एक dummy और नकली subject consider किया जाता है तो इसके साथ जो भी verb आएगी वो इनके यानी noun या pronoun के अनुशार आना चाहिए तो इसका तर्क क्या निकला तर्क यह है कि अगर यह प्रयोग होने वाला noun या pronoun singular में है तो मतलब यह verb जो होगी singular में आएगी अगर यह plural में होंगे तो हम plural verb का use करेंगे इसलिए आप बोलते हो आपने कहा there is nothing for me आपने क्या बोला there is nothing for me there is nothing for me उसी तरीके से मैंने कहा there are two books on the table there are two books on the table आप देखो nothing है nothing को हम singular मानते ही हमें पता ही है तो यह nothing singular में तो इसलिए यहाँ पर is हमने use कर दिया यहाँ पर आप देख सकते हो two books आया है तो यहाँ पर क्या आया है are अगर हम two books की बजाए आ लिख दें माली जे मैंने कहा there is a book on the table there is a book on the table तो यहाँ पर is a book हो गया यहाँ पर is आया क्योंकि a book की बात कर रहे हैं तो conclusion क्या निकला conclusion यही निकल रहा है कि यह there एक introductory subject माना जाता है dummy subject होता है इसके साथ जो verb का निर्धारन होता है वो noun या प्रणौन के अनुसार होता है मैंने again कहा कि अगर interrogative sentence हो गया तो यही verb इसके पहले आ जाएगी तो confusion नहीं होना चाहिए फिर भी जो verb आएगी वो इन ही noun या प्रणौन के अनुसार होना चाहिए I hope यह आपको सारी point समझ में आई होगी चलिए आगे move करते हैं आप देखिए अब हम आज questions भी solve करेंगे जो कहीं न कहीं आज के जितने भी concept हमने समझाएं उसी पे based हैं और previous year के exam में भी कुछ questions पीछे पूछे गए हैं तो आएए एक एक करके समझते हैं लिखा है नाइदर रजनी नौर रागनी वर टू टेक बस आपको बहुत ज़्यादा confusion नहीं रखना है नीदर आपने देखा रजनी देखा लेकिन यहाँ पे नौर देखा फिर रागनी लिखा है तो आपने देखा कि यह रागनी है singular condition में है तो यहाँ पे वर नहीं होगा बलकि हम was के यूज़ करेंगे तो जो भी mistake है वो ए पार्ट में है तो यह point I think समझ में आया होगा अगले question के और move करते है वहीं पे देखते हैं not only but also की condition बन रही है तो लिखा है not only the doctor but also the nurses of this nursing home is very kind and helpful to the attendants आप देख सकते हो यहाँ पे not only के बाद doctor है singular में है लेकिन but also के बाद जो nurses है nurses of this nursing home तो यहाँ पे is नहीं होगा बलकि are का use होना चाहिए क्यों क्योंकि यहाँ पे nurses जो है वो plural condition में है तो जो plural condition में है तो हम plural work का use करेंगे तो गलती जो है वो b वाले part में मानी जाएगे यह point I think समझ में आ गया होगा चलिए अगले question के और फिर move करते है इस बार related है either or से same thing here also यहाँ पे either लिखा है और यहाँ पे और लिखा है और के बाद आप check कर लो कैसा है तो हमने देखा his assistance है his assistance किस form में है plural में है आप subject of agreement है तो subject of agreement में ही यह वर्ब के वर्ब के ही concept को हम देखेंगे और हमें बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की जुरूरत नहीं है तो यहाँ his assistance है तो मतलब हमें जो वर्ब देखना होगा वो plural condition में तो चलिए check करते हैं always try try आपको पता ही है कि यह plural में ही है अपने आप में तो कुल मिला के अगर हम बोलें तो इस sentence में किसी प्रकार की गलती नहीं है इसलिए हम D वाले option को चूज करेंगे that is no error बाई देखो try जो होता है वो वर्ब की first form है try जो होती है वो fifth form होती है tried और tried मतलब third form होती है second form होती है और trying जो होता है वो fourth form तो यह plural form मानी जाती है और इसको हम singular में consider करेंगे तो assistance यहाँ पे plural में है इसलिए इस sentence में किसी प्रकार की गलती नहीं है आईए next cure move करते है अब यहाँ पे crack all difference exam इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि हमें पता है कि अगर हम किसी भी preparation किसी भी exam के preparation करने जा रहे है चुकि यहाँ पे हम difference की बात कर रहे है अगर हम किसी भी difference exam के preparation करने जा रहे है तो एक बहतर material अपने पास होना चाहिए अगर बहतर material नहीं है तो कहीं ने कहीं तयारी जो है हमारी गर्लर डारेक्शन में जा सकती है इसलिए जहाँ पर सभी books को बहतर तरीके से एक concept wise एक trend analysis के द्वारा chapters और बहतर question का collection किया गया है जहाँ पर आप जाईए और इसका आप लाव उठा सकते हैं आप अपने exam के preparation के लिए तो चलिए अगले question की और move करतें फिर से अगले कह रहा है कि there appears a number of new faces in the hall and really do not know where they have come from and why अब यहाँ पर मैंने अभी कुछ दिर पहले there की condition बताई थी कि यह dummy subject consider किया जाता है तो जब भी इसके साथ आप verb का use करोगे वो इसके साथ प्रयोग होने वाले noun या pronoun के अनुसार होना चाहिए तो यहाँ a number of new faces है a number of को मतलब है बहुत के sense में हम यूज करते हैं और यहाँ पे faces की बात की गई है मतलब यह plural की बात हो रही है तो यहाँ पे appears लिखा है और appears की form में है singular में है तो हमें singular नई यूज करके हमें plural को यूज करना है तो appears के स्थान पे appear का प्रियोग होना चाहिए तो correct sentence होगा there appear a number of new faces यह होना चाहिए तो appears नहीं appear होगा तो I think जो भी गलती है वो यह वाले ही part में है ठीक? तो चलिए अगले question के और move करते हैं फिर से और अगला question है is there any difficulties in disposing of this gorgeous building built on such a spacious and beautiful campus तो देखो यहां पे interrogative sentences बात की गई है तो मैंने बताया था कि यह dummy subject consider किया जाता है तो इसका मतलब है इसके साथ verb जवाएगी इसके साथ प्रेवग होने वाले noun या प्रनाउन के अनुसार होना चाहिए तो any difficulties है यह अपने आप में plural form में है तो यहां पे is नहीं होगा इसके स्थान पे आर का use होना चाहिए तो यह पार्ट में गलती है तो चलिए अगले question के और फिर move करते हैं अगला question है यह देख सकते हैं यह एंडिया के exam में प्रिविस एल्प के I think 2019 में यह question पूछा गया है तो लिखा है अब देख सकते हो करते हो ना ही प्रसंसा ना ही blame मतलब दोस seem to affect him मतलब ऐसा प्रतित होता है को इसको प्रभावित नहीं करते हैं तो कहने का मतलब यह है कि यहां पे blame आया है blame singular form में है यहां पे seem नहीं होगा seem के स्थान पे हम seems का use करेंगे तो गलती किसमे है B वाले part में है तो यह point आपको समझ में आया ही होगा अगले question क्यों remove करते हैं लिखा है many of why यह सारे questions हैं यह जितने भी questions अब मैं करवा रहा हूं प्रेवियस year में पूछे ही जा चुके हैं तो लिखा है many of why were happy dancing at the victory of our cricket team in Australia आप देखिए यहां पे many a और n की condition अभी पहले ही rule में मैंने बताया था तो many a के बाद why तो singular form में है बिल्कुल सही है लेकिन यहां पे were use किया गया है और were नहीं होगा यहां पे was को ही हम use करेंगे reason यह है कि है तो एक से जादा संख्या की बात कर रहा है लेकिन यहां पे why जो है singular form में है तो जब singular condition की condition apply की जा रही है तो were नहीं होगा बलकि were के स्थान पे was का use होना चाहिए तो यह वाले part में again गलती है तो चलिए अगले question की ओर MKC test prepare देखो यहां पे public की आप बिलकुल यह दिमाग में नहीं आना चाहिए कि advertisement किया जा रहा है बलकि यहां पे information दिया जा रहा है चुकि भले ही अभी lockdown की situation है लेकिन इसके बाद exam तो होना ही है और हमें पता है कि कितना भी हम किताबे पढ़ लें और कितने भी rules को हम रट लें जब तक उन rules को और उन किताब से सीखी बातों को apply करना नहीं आता है तो कहीं न कहीं हमारी preparation अधूरी मानी जाती है तो इसके लिए एक अवश्यक चीज़ बन जाती है कि practice बहुत होना चाहिए बहतरीन questions के collection होना चाहिए और practice बहुत ज़्यादा जितनी ज़्यादा practice होती है उतनी ज़्यादा concept हमारे clear होते हैं तो आप MKC Test Prep App को जाएए डाउनलोड करिए जहाँ पे सबसे ज़्यादा हम यहाँ पे point out करूँगा जहाँ पे आपको 5000 से भी ज़्यादा आपको questions मिलेंगे जो easy, medium, hard मतलब सभी level के होंगे और उसके साथ साथ 5 mock test होंगे और इतना करने के बाद आप कहीं न कहीं अपने आपको अंदर से बहुत ज़्यादा confident feel करेंगे कि हाँ अब जो भी exam में हम appear होने जा रहे हैं उसको बहतरीन तरीके से हम बीट कर सकते हैं तो यह आपके लिए बहुत important बन जाता है तो बिल्कुल मेरा suggestion ही है कि जाए और download करिए और बहतर collection को के माध्यम से आप अपनी practice को और ज़्यादा strong करिए तो चलिए अगले question के और move करते है अगला question है तो यहाँ पे देखिए student तो singular condition में है लेकिन यहाँ पे go है जो की work की first form है मतलब यह plural verb है और हमें क्या use करना है हमें singular verb का use करना है तो आपको पता है इस go का कोई concept होता ही नहीं है यह गलत हो जाएगा improvement की जरूरत है तो new improvement वाला option हो गई नहीं going हो नहीं सकता क्योंकि basic सी बात है present continuous tense की अगर हम बात करें या किसी भी continuous tense की बात करते है तो verb उसके साथ जरूर आना चाहिए तो इसमें जो भी correct option होगा वो goes होगा many student goes to school in time तो आज के लिए इतना ही I hope कि आपको सारी बाते समझ में आई होगी लेकिन again अभी subject of agreement पूरा समापत नहीं हुआ है अगला part बहुत जल्दी आएगा और जिसमें मैं और important rules के बारे में discussion करूँगा जिससे subject of agreement में जितनी भी बारीक से बारीक चीज़े हैं यह जितनी तरीके से प्रस्ण बन सकते हैं उन सभी को हम discuss करेंगे और जानेगे तो आज के लिए इतना ही जैहिन जैभारत आज बिद्ध दे सलुशन कम्प्लेट ऑनलाइन टेस्ट साथी साथी असाइनमेंट और प्रपर डाउट काउंसर्ट इस चनोती को और समें बदलना है और हम आपके साथ हैं तुरण डाउन्लोड करें एमकेसी लर्निंग आप कहते ना ऑनलाइन पढ़ेगा तभी फोजी बनेगा इंडिया